हाय फ्रेंड्स, तो आज मैं आप सबके लिए लेके आई हूँ घर में रखे हुए चीज़ों से हम बनाएंगे बहुत ही अच्छी होम रेमेडी, जिससे लगाते ही आपका चेहरा एकदम शीशे जैसा चमकने लगेगा। तो ज़रूर से एक बार आप लोग इसे लगाकर देखें। तो चलो बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ मैं ली हूँ एक कच्चा आलू, तो इसे मैं बारीक कूट के ली हूँ। इसे कूट के ही लेना है, इसका पेस्ट नहीं बनाना है, इसे दरदरा रखना है। तो इसमें मैं ऐड करूँगी दो चम्मच लगभग नींबू का जूस। तो मेरा ये कुकिंग और ब्लॉग का चैनल है, लेकिन जो हम अक्सर घर में अपने इस्तेमाल करते हैं होम रेमेडी बना के, तो वही मैं आप सबके साथ भी शेयर कर रही हूँ। तो देखिए मैंने दो चम्मच लगभग इसमें नींबू का जूस भी ऐड कर दी हूँ। तो अच्छे तरीके से इसे मिक्स करना है और उसके बाद मैं फ्रेश एलोवेरा का जेल इसमें लूँगी, और अगर आपके पास फ्रेश नहीं है तो यही ले सकते हैं। तो मैं इसमें एलोवेरा जेल डाल रही हूँ अभी। तो इसे किस तरीके से निकालना है मैं वो आप लोग को बताती हूँ। तो देखिए इसी तरीके से चम्मच से निकालना है इसका जितना पल्प है। आप इसे चाकू से नहीं निकालें कि क्यूब्स में अगर आप इसे निकालेंगे तो फिर वो जल्दी अच्छे से मिक्स नहीं होता है। तो इसी तरीके से चम्मच से निकालते रहें तो बहुत ही आसानी से ये निकल जाता है। तो तीनों को अच्छे से मिक्स कर दी हूँ मैं। और अब मैं इसमें ऐड करूँगी थोड़ा सा हल्दी पाउडर। इससे हमारे चेहरे पे बहुत ही अच्छा ग्लो आता है। तो ये हमारी होम रेमेडी बनके रेडी हो चुकी है। तो इसे आप अपने चेहरे पे बहुत ही आसानी से लगा सकते हैं। तो मैं इसे अपने हाथों पे लगा के आप लोग को बता रही हूँ कि इसी तरीके से आपको लगाना है। अच्छे तरीके से लगाएं चेहरे पे और रब करते रहें। तकरीबन इसे चेहरे पे 10 से 15 मिनट तक लगा रहने दें। उसके बाद आप अपना चेहरा धुल लें किसी फेस वॉश से। तो आपको इसे रात में ही लगाना है, सुबह में मत लगाएं, रात में लगाएं और सुबह अपना चेहरा धुल लें। तो देखिए इसी तरीके से आपको अच्छे से मसलते हुए चेहरे पे लगाना है। आप हाथों पे भी लगा सकते हैं, पैर में भी लगा सकते हैं। तो देखिए कितना ग्लो कर रहा है। तो इसी तरीके से ज़रूर से एक बार ट्राई करें। Thank for watching.